नमस्ते दोस्तों, आज फिर मैं एक नई रेसिपी के साथ आ गई हूँ। और ये देखिए गर्मा गर्म नाश्ता, ये नाश्ता मैंने सूजी से तैयार किया है। जी हाँ, सूजी से बहुत ही स्वादिष्ट और हेल्दी नाश्ता बनाकर तैयार किया है। बहुत ही कम तेल में बनाया है और बहुत ही कम सामान के साथ बनाया है। अगर किसी को सब्ज़ी खाना पसंद हो तो इसके अंदर सब्ज़ी डालें, वरना सभी सब्जियों को हम स्किप भी कर सकते हैं। वैसे इसमें वेजिटेबल बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती हैं और कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये हम सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन के लिए भी बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ता है। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने सूजी ले ली है, शिमला मिर्च, टमाटर, हरी मिर्च, प्याज और दही। अब ये जो सूजी है उसको मैंने एक बाउल में रख लिया है, मिक्सिंग बाउल में। इसके अंदर मैं दो चम्मच दही ऐड कर लूँगी और ये कुछ सूखे मसाले जो भी आप खाना पसंद करें, जैसे लाल मिर्च अगर नहीं खाते छोटे बच्चे हैं तो लाल मिर्च को छोड़ सकते हैं। मैंने तो लाल मिर्च और नमक और हल्दी ली है और पानी की सहायता से इसको घोल लेंगे। जितनी हमने सूजी ली है उसका डबल हम पानी लेंगे और इसे मिक्स करके साइड में रख देंगे। ये देखिए, पहले तो मैं अपना बैटर तैयार कर लेती हूँ और फिर इसे फूलने के लिए पंद्रह मिनट के लिए हम रख देंगे ढककर। गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, इसलिए मैं पानी धीरे धीरे डालूँगी आराम आराम से। ये देखिए, हमें ज़्यादा टाइट बैटर नहीं बनाना, थोड़ा सा लूज रखना है क्योंकि सूजी हमेशा पानी सोखती है और फिर हमारा बैटर है जो वो टाइट हो जाता है। इसी वजह से मैंने थोड़ा सा ये ढीला ही रखा बैटर। अब इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट करने दूँगी। ये देखिए, पंद्रह मिनट के बाद हमारी सूजी फूल चुकी है। इसको एक बार मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी ताकि जो ऊपर पानी आया हुआ है वो सारा मिक्स हो जाए। अब एक तवा गरम कर लिया था, तवे के ऊपर एक चम्मच से तेल डाल लिया है। कुछ कोई भी तेल ले सकते हैं, रिफाइंड ऑयल, तेल, घी। और उसके अंदर दो चम्मच हमने अपना बैटर डाल लिया है।
बैटर को थोड़ा सा फैला देंगे और इसके ऊपर अपनी कटी हुई सभी वेजिटेबल डाल सकते हैं। अगर हमारे पास पनीर हो तो पनीर भी डाल सकते हैं, उसका भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। जो भी सब्जी हो उसका हम प्रयोग कर सकते हैं। कौन हो तो कौन भी डाल सकते हैं। अगर चीज़ है तो चीज़ भी इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है जो सब्ज़ी मैंने डाली वही आप डालो, आपकी इच्छा है। अगर प्याज खाना पसंद नहीं करते तो प्याज को स्किप भी कर सकते हैं। ये देखिए, इसको धीमे धीमे आंच में हल्का हल्का पकाएंगे ताकि हमारा जो बैटर है वो अच्छे से सिक जाए और इसे उलट पुलट करके पका लेंगे। ये बहुत ही ईजिली पलट जाता है। ये देखिए, मैंने बनाकर तैयार कर लिए हैं दो। अब मैं एक और दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, बैटर को मैंने तवे पर फैला लिया है। अब इसके ऊपर अपने सभी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम काली मिर्च खाना पसंद करें तो थोड़ी सी काली मिर्च भी इसके ऊपर छिड़क सकते हैं, उसका भी टेस्ट बहुत ही ज़बरदस्त आता है। ट्राई करके देखना कभी। ये देखिए, एक तरफ से सिक चुका है, इसको भी मैं पलट लूँगी। इसी तरह मैं अपने सभी पैन केक, नाश्ता जो भी कुछ बोले इनको सेक कर रख लूँगी। और ये झटपट से बनने वाला नाश्ता है, ये भी सीख चुका है। अब मैं इसको निकाल लूँगी। ये देखिए दोस्तों, गर्मा गर्म नाश्ता तैयार हो गया है। ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताना और वीडियो पूरी देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। तो मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। Bye bye.